हेलो एवरीवन, सो आज हम अब इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन मैंने आपको सुबह टेलीग्राम ग्रुप पर दिया था। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको वहाँ पर कई सारे पीडीएफ्स भी मिल जाएँगे। सो, इस क्वेश्चन को हमें किस तरीके से करना है पहले हम थोड़ा सा समझ लेते हैं इसको, फिर उसके बाद इसके क्वेश्चन को हम लोग करेंगे। देखिए, सो, दिया क्या हुआ, उसने बोला है कि there are three groups P Q and R, ठीक है, engaged in a piece of work, fine. In each group there are three person, A B C आपके पास ग्रुप पी में है, D E F group Q में है और H I G group R में है, ठीक है। तीन आपके पास ग्रुप्स हैं, नौ लोग हैं टोटल मिलाकर, सब में तीन तीन आपके पास क्या है पर्सन है। उसने कहा कि below graph shows the number of days taken by the member of group R to complete a piece of work as a percentage of the number of days taken by the member of group P to complete the work। ठीक है, उसने क्या बोला, यहाँ पर आपके पास इस चार्ट में क्या लिया हुआ है, यहाँ पर उसने बोला है कि जितने दिन लगते हैं मेंबर ऑफ ग्रुप आर को इस काम को कंप्लीट करने में, ठीक है, वो कितना परसेंटेज है किसका, जितने नंबर ऑफ डेज लगते हैं ग्रुप पी के मेंबर को, ठीक है, उसका सिंपल परसेंटेज दिया हुआ है। जैसे कि अगर मैं आपको समझाऊं, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, सो आई जो है ना, जितने दिन आई को लगते हैं, आई को जितने डेज लगते हैं, ठीक है, वो बी के डेज का कितना परसेंटेज है, ये अगर हम देखेंगे तो ये आपके पास हो जाएगा 200% है, ठीक है, मतलब क्या इसका रेशियो जो हो जाएगा वो टू इज टू वन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद उसने बोला कि the table given below shows the number of days taken by one member of each group together to complete the work and the number of days taken by one member either of group P or group R and one member of group Q together to complete the work। ठीक है, यहाँ पर टेबल में आपके पास क्या है, उसने बोला है कि तीनों ग्रुप से एक एक पर्सन लेकर जितने नंबर ऑफ डेज लगते हैं काम को कंप्लीट करने में, और आपके पास एक मेंबर ग्रुप पी या ग्रुप आर का हो और एक मेंबर ग्रुप क्यू का हो, ठीक है, तो उनको कितने डेज लगते हैं। मतलब जैसे कि अगर मैं समझाऊं आपको कि ए, जी और ई को जो टोटल नंबर ऑफ डेज लगते हैं इस काम को कंप्लीट करने में वो यहाँ पर दिए हुए हैं, और ई जी को जो टोटल नंबर ऑफ डेज लगते हैं इस काम को कंप्लीट करने में वो आपके पास यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। इतनी बेसिक इंफॉर्मेशन है जो आपको चार्ट से लेनी है। अब क्वेश्चन में उसने हमसे क्या पूछा है उसको हमें किस तरीके से करना है वो समझते हैं। देखिए, सो अब इस क्वेश्चन में गिवन क्या है, उसने हमसे बोला है कि B F and H together started the work and after working for two days B and H left the work and K and F did the remaining work while working on alternative days starting with K and the total work gets completed in इतना डेज ठीक है। तो अगर हम बात करें आपके पास बी, एफ और एच, ठीक है, इन्होंने काम को स्टार्ट करा, they work for two days, उसके बाद फिर के और एफ काम करते हैं वर्किंग ऑल्टरनेटिव डेज, और जो टोटल आपके पास काम है ना वो कंप्लीट हो रहा है कितने डेज में, 49 बाई थ्री डेज में, ठीक है। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, देखो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए टोटल वर्क क्या है, कुछ टोटल वर्क आप मानेंगे, बी एफ एच इनकी एफिशिएंसीज क्या है ये आपको पता होनी चाहिए, राइट। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, देखिए सबसे पहले अगर मैं बी की बात करूँ तो बी आपके पास आ, ग्रुप पी में है, ठीक है। मैं यहाँ से अगर देखूँ, देखो ये और ये, इसका अगर मैं यूज़ करूँ तो यहाँ से बी, आई और डी ये मिलकर एट डेज में काम को कंप्लीट करते हैं, और आई और डे, आई और डी ये हम लिख सकते हैं कितना हो जाएगा, seventy, seventy two, seventy two by five days में काम को कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो बी काम को कितने डेज में कंप्लीट कर लेगा, eight into seventy two upon five divided by दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा, thirty two upon five, five से फाइव कैंसिल आउट हो गया, ये आपके पास फोर टाइम्स गया, आपके पास कितना है वन एट। तो बी को कितने दिन लग रहे हैं इस काम को कंप्लीट करने में, एटीन डेज लग रहे हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूं एच और एफ की, तो एच और एफ आपके पास देखिए यहां से आ सकता है, है ना, और आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं। कैसे, देखो मैं यहाँ से अगर बताता हूँ तो सी, एच और एफ, ठीक है, ये आपके पास कितने डेज लेते हैं, ये आपके पास हो जाएगा कितना, नाइन्टी अपॉन नाइनटीन डेज लेते हैं, ठीक है। और अगर मैं सी और एफ की बात करता हूँ तो ये मिलकर टेन डेज लेते हैं, ठीक। इसको अगर हम नॉर्मली सॉल्व करेंगे ये नाइन्टी हो गया, ये आपके पास नाइनटीन हो गया, ये आपके पास नाइन हो गया। तो यहाँ से एच की एफिशिएंसी कितनी आ रही है, टेन आ रही है, ठीक है। और अगर मैं इसका यूज़ करता हूँ तो यहाँ से देखो एच को जितने नंबर ऑफ डेज लगते हैं डिवाइडेड बाय सी को जितने नंबर ऑफ डेज लगते हैं, ठीक है, वो इक्वल्स टू किसके, सिक्सटी परसेंट है। तो ये हम लिख सकते हैं थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। ये आपके पास डेज की एफिशिएंसी है, राइट। तो डेज का रेशियो है, तो ये आपके पास एफिशिएंसी का रेशियो क्या हो जाएगा, फाइव इज टू थ्री हो जाएगा, इजंट इट। तो यहाँ से अगर मैं देखूं इसकी एफिशिएंसी अगर टेन है तो इसकी एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी ना। तो अगर सी की एफिशिएंसी सिक्स है, इसका मतलब यहाँ से एफ की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो मैं number of days find out कर सकता हूँ ना, कैसे, मतलब मैं ये चीज़ बोल रहा हूँ कि अगर मैं एच के नंबर ऑफ डेज की बात करूँ, एच की एफिशिएंसी टेन है, टोटल वर्क आपके पास अगर नाइन्टी है तो एच को कितने डेज लगेंगे, एच को नाइन डेज़ लगेंगे काम को कंप्लीट करने में। सिमिलरली एफ़ की अगर मैं बात करता हूँ तो एफ़ को देखो एफ़ की एफिशिएंसी है थ्री नाइन्टी आपके पास क्या है? टोटल वर्क है। तो इसको टोटल थर्टी डेज़ लगेंगे काम को कंप्लीट करने में। और बी की अगर हम बात करें बी का आपके पास एटीन आया था कि बी को काम करने में एटीन डेज़ लगते हैं, ठीक है। मैंने इन तीनों का ही क्यों लिया? बिकॉज़ आपके पास यहाँ पर इन तीनों की ज़रूरत है, इनकी एफिशिएंसीज की ज़रूरत है इजंट इट तो ये आपके पास क्या हो जाएगा? आप, अगर आप टोटल वर्क मानकर चलते हैं कितना? नाइन्टी ठीक है। तो ये आपके पास हो गया कितना? फाइव ये हो जाएगा टेन और ये आपके पास हो जाएगा थ्री ठीक है। अब आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कैसे? देखो बी एफ़ और एच अगर काम कर रहे हैं मतलब टोटल आपके पास 18 यूनिट्स वर्क हो रहा है और इन्होंने दो दिन काम करा, ठीक है। तो टोटल वर्क कितना कर लिया? 36 यूनिट्स कर लिया। टोटल वर्क आपके पास कितना है? आपने 90 माना है यहाँ पर, है ना? तो जो रिमेनिंग वर्क है वो आपके पास कितना? 54 यूनिट्स बचा हुआ है। और ये कौन कंप्लीट करेगा? के और एफ़ करेगा ना काम। 54 यूनिट्स आपके पास बचा हुआ है, वो कौन कंप्लीट करेगा? वो आपके पास के और एफ़ करेंगे। और एक चीज और, यहाँ पर इनको दो दिन लगते हैं, है ना? और टोटल काम आपके पास 49 बाई थ्री डेज में हो रहा था। तो 49 बाई थ्री डेज को मैं लिख सकता हूँ 16 वन बाई थ्री, जिसमें से दो दिन आपके पास यहाँ पर इन्होंने ऑलरेडी काम कर लिया है। इसका मतलब के और एफ़ जो काम करेंगे ना, वो बाकी के बचे हुए 14 वन बाई थ्री डेज में काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा रब करता हूँ, फिर उसके बाद इसको हम लोग अप्रोच करते हैं। देखिए, ओके, सो अब आपके पास स्टार्टिंग विद के है ना, ऑल्टरनेटिव डेज काम कर रहे हैं, मतलब के पहले काम करेगा फिर एफ काम करेगा, इस तरीके से पैटर्न चलेगा, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ डेज आपके पास ये है। अगर के स्टार्ट कर रहा है, इसका मतलब ऑब्वियसली के कितने दिन काम करेगा? Seven one by three days काम करेगा, और जो बाकी के बचे हुए दिन है वो एफ काम करेगा, राइट। सो के इंटू ये हम लिख सकते हैं कितना, twenty two upon three plus फिर एफ काम करेगा बाकी के बचे हुए सेवन डेज, ठीक है। ये इक्वल्स टू हो जाएगा जो बचा हुआ काम है आपके पास टोटल रिमेनिंग 54। एफ की एफिशिएंसी हमारे पास कितनी आ रही थी अभी जब हमने निकाली थी थ्री, ठीक है। तो ये हो जाएगा टोटल वर्क आपके पास 21, ये इस साइड गया 21 आपके पास रिमेनिंग 33, ठीक है। सो यहाँ से ये आपके पास टू टाइम्स जाएगा, ये थ्री टाइम्स जाएगा, तो के की वैल्यू आपके पास कितनी आ रही है नाइन बाय टू और I can say four point five. उसने हमसे पूछा है क्या कि find the fraction of work done by K, K ने कितना काम किया। सो के ने आ, कितने twenty two by three days काम करा। टोटल वर्क आपके पास कितना आपने माना था 90, ठीक है। तो ये आपके पास कितना हो गया, यहाँ से अगर हम देखेंगे नाइन बाई टू अगर आप इसको लिखेंगे तो नाइन बाई टू, ये आपके पास थ्री टाइम्स किया, ये आपके पास इलेवन टाइम्स किया, ये आपके पास थर्टी टाइम्स किया, तो इलेवन अपॉन थर्टी ये फ्रैक्शन ऑफ वर्क किसने कंप्लीट किया है, के ने किया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, आई होप क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, इसकी अप्रोच क्लियर हुई होगी कि किस तरीके से हमें इस क्वेश्चन को करना था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने फ्रेंड्स को इस चैनल के बारे में ज़रूर बताइएगा। मैं ऐसी वीडियोस डेली लाता रहता हूँ और अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ से उसे ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much.